Hey guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं BHU 2018 MSc CHEMISTRY entrance का पेपर सॉल्यूशन। तो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा डिटेल एंड वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड एक एक स्टेप को समझने की कोशिश कीजिएगा। तो बिना देर की चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इन द इक्वेशन दिया हुआ है H psi equal to E psi, जो कि आपका एक time independent Schrodinger wave equation है। उसके लिए हमें यहाँ पे ये पूछा जा रहा है which of the following is correct, कौन सा यहाँ पे करेक्ट हमें यहाँ पे ये दिया हुआ है। ओके, तो अगर हम यहाँ पे बात करें जो एच यहाँ पे होता है, ठीक है, ये होता है हमारा हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। जो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर होता है ये is equal to sum of potential energy plus kinetic energy के सम के इक्वल होता है। एंड अगर आप ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी देखेंगे, H stands for sum of potential and kinetic energies, वो आपका बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है, the ground state energy of an electron is, mass यहाँ पे दिया हुआ है ten to the power minus thirty kilogram, confined to a box of the size of atom is 10 to the power minus 10 meter, is 35 electron volt हमें ये दी हुई है। Okay, and the energy is 3500 mega electron volt the size of the box, यानी हमें यहाँ पे साइज यानी एल की वैल्यू पूछी जा रही है क्या होगी जब उसकी एनर्जी होगी 3500 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखिए इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने सॉल्यूशन पहले से कर रखा है। देखिए क्या होगा, एनर्जी इज इक्वल क्या होता है, N square H square by eight M L square. And यहाँ पे अगर हम बात करें एनर्जी फॉर वन स्टेट यानी ई वन के लिए, तो एन की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, वन आ जाएगी, यानी H square by eight M L square हमारी ये वैल्यू यहाँ पे आने वाली है। अब ई वन के लिए अगर हम यहाँ पे एनर्जी अगर पुट करेंगे तो हमें दिया हुआ है thirty five hundred mega electron volt. तो अब इसे हमें जो है जूल में कन्वर्ट करना होगा। तो जूल में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसे तो हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे, यानी जो थर्टी फाइव हंड्रेड दी हुई है उसे तो हमने इलेक्ट्रॉन वोल्ट में टेन टू पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर, कर दिया कन्वर्ट। अब इसे जब जूल में कन्वर्ट करना होगा तो इसे हम one point six into ten to the power minus nineteen से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये जो एनर्जी हमारी जूल में कन्वर्ट हो गई, यानी ये जो हमें एनर्जी दी हुई थी इसकी वैल्यू हमने यहाँ पे, इस एनर्जी की वैल्यू हमने यहाँ पे इसे पुट कर दिया। अब ये तो इतना हो गया। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, राइट साइड में हमें दिया हुआ है H square by eight M L square, and यहाँ पे एच स्क्वायर का वैल्यू आप सभी पता है six point six into six point six into ten to minus thirty four, ये आपका होल स्क्वायर यहाँ पे आप पुट कर देंगे। एंड एट तो आपको दिया हुआ है, and mass ten to power minus thirty दिया हुआ है, एंड यहाँ पे आपको एल स्क्वायर का जो वैल्यू है फाइंड करना है, यानी आपको नॉर्मली एल की वैल्यू फाइंड करनी है। एंड जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो एल की वैल्यू जो आएगी आपकी ten to the power minus fourteen आ जाएगी, not four, ten to the power आ जाएगी माइनस फोर्टीन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस केस के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, the uncertainty product delta P X into Y, ये क्या होगा। देखिए जो पी एक्स इंटू वाई का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो होता है आपका जीरो, यानी अनसर्टेनिटी प्रोडक्ट जो है पी एक्स इंटू वाई, ठीक है, वो मोमेंटम एंड आपका यहाँ पे पोजीशंस का जो अगर हम बात करते हैं ये होगा आपका जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम क्या दिया हुआ है, The I R spectrum of H C L shows three bonds bands. H C L जो हो रहा है थ्री बैंड्स आपको शो कर रहा है। The most intense one is twenty eight nine zero, okay, and while the weaker ones at weaker ones क्या होगा, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो इसकी रेंज होती है, ओके, जो इसकी रेंज होती है वो आपकी, अगर मैं बताते चलूँ एच सी एल के लिए, तो वो रेंज ही होती है आपकी four thousand to four hundred centimetre inverse I R spectrum की। एंड यहाँ पे अगर आप बात करें तो सारे वैल्यू जो है आप फाइव हंड्रेड क्रॉस है, एंड ये एट हंड्रेड है, इलेवन थाउजेंड, ये भी एट हंड्रेड है। तो यहाँ पे एक ही वैल्यू जो है हमारा four thousand to four hundred centimetre inverse के अंदर लाई कर रहा है, तो वो हो जाएगा आपको option number A, okay. Next question देखिए हमें क्या दिया हुआ है, the width of an emission line during transition of an atom from one to its excited state to the ground state is, यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री थ्री हमें दिया हुआ है। The life time of the, the life time of the excited state हमें ये पूछा गया है। देखिए इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, हमें यहाँ पर लाइफ टाइम पूछा गया है, यानी अगर आप इक्वेशन अगर आपको याद है अच्छे से तो देखिए क्या होता है, E into delta T is equal to H by four pi होता है, ओके। एंड यहाँ पे जो एनर्जी हमें दिया हुआ है, ओके, इस एनर्जी को जो है हमें यहाँ पे देखिए सेंटीमीटर इनवर्स में है, तो हम इसे सेंटीमीटर इनवर्स में सबसे पहले कन्वर्ट कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पे देखिए ई इंटू एच सी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हमारा वैल्यू हमारा हो गया इनवर्स में कन्वर्ट सेंटीमीटर इनवर्स में। एंड यहाँ पे डेल्टा टी हो गया एंड इज इक्वल टू हमारा एच बाय फोर पाई हमें दिया हुआ है। एंड सिंपली जो है क्या है, हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं कि यहाँ से जो एच है एंड ये जो एच है आपस में कैंसिल हो गया, यानी E C into delta T is equal to one by four pi आपकी ये वैल्यू आ जाएगी। अब सिंपली आपको यहाँ पे डेल्टा टी फाइंड कर देना है, यानी delta T is equal to one by four pi C into E हो जाएगा, ओके। एंड यहाँ पे जो है one by four pi four into three point one four यहाँ पे आप पुट करेंगे, सी है हमारा है velocity of light three into ten to the power eight हो जाएगा। एंड एनर्जी जो हमें दिया हुआ है जीरो पॉइंट थ्री थ्री दिया हुआ है, ओके। तो इसे आप सिंपली जो है मीटर में कन्वर्ट कर देंगे, यानी ten to the power minus two से जो है आप यहाँ टेन टू पावर टू से मल्टीप्लाई कर देंगे इस तरीके से, ओके। तो आपकी जो यहाँ पे जब आप पूरी तरीके से सॉल्व कर लेंगे तो आपकी आ जाएगी value hundred, sorry one P S के करीब आ जाएगी। क्या आ जाएगी, one into ten to the power minus twelve, यानी वन पी एस के करीब जो है आपकी यहाँ पे वैल्यू आने वाली है। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन पे नहीं है, बट इन्होंने आंसर्स की में जो दिया हुआ था वो हंड्रेड पी एस दिया हुआ था। तो करेक्ट आंसर इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, for a particle in a cubic box of edge A how long how many states have energies in the range of sixteen H square by eight M square the number is, यानी हम यहाँ पे डिजेनरेसी पूछी जा रही है। एंड यहाँ पे मैं अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग डिजेनरेसी नहीं लिखने वाला हूँ, मैं आपको डायरेक्टली बताता रहा हूँ इसका आंसर कि जो इसका आंसर आएगा। एंड इस आंसर को याद रखेंगे because BHU जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जो है हमेशा रिपीट करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवनटीन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवनटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, which of the following, which one of the following atom has the simplest N M R spectrum. आपने जो सबसे पहले स्पेक्ट्रम भी पढ़ा होगा एनएमआर के लिए, तो आपने सबसे पहला जो है वन एच एन एम आर पढ़ा होगा। एंड आप सभी को पता है कि वन एच एन एम आर जो है सबसे सिंपलेस्ट एनएमआर स्पेक्ट्रम है, ओके। तो करेक्ट आंसर हो गया हमारा option number A. Next question देखिए हमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है I R spectrum C O two contains, जो I R active spectrums है वो सी ओ टू के कितने होंगे। तो नॉर्मली अगर आप वाइब्रेशनल काउंट करते हैं तो क्या होता है, थ्री एन माइनस फाइव और सिक्स, अगर लीनियर है तो फाइव, नॉन लीनियर है तो सिक्स होता है। तो C double bond O double bond O ये आपका लीनियर, तो थ्री एन माइनस फाइव लिखेंगे। And total number of atoms कितने, वन टू थ्री, यानी three into three minus five, यानी नाइन माइनस फाइव कितने हो गए, फोर। टोटल जो वाइब्रेशनल जो आपके यहाँ पे स्पेक्ट्रम आ रहे हैं वो फोर आ रहे हैं, बट जो टोटल वाइब्रेशनल होते हैं वो क्या होते हैं, वो सिमेट्रिक के, एंटी सिमेट्रिक के, स्ट्रेचिंग इस तरीके से एंड बेंडिंग टाइप के होते हैं। बट जब आप एक यहाँ पे एक बैंड जो शो करेंगे तो एक जो आता है सी ओ टू के लिए आपका एक आता है सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग, एंड इस केस में जब आपको पता है कि I R spectrum के लिए जो है डायपोल मोमेंट चेंजिंग होना चाहिए, एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसके लिए तो आपका डायपोल मोमेंट सिमेट्रिक के लिए जो है जीरो आ जाता है, एंड इस जीरो डायपोल मोमेंट के लिए जो है ये सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग जो होता है आपका यहाँ पे I R inactive हो जाता है, यानी जो चार स्पेक्ट्रम है उसमें से एक स्पेक्ट्रम जो है आपका यहाँ पे इनएक्टिव हो जाता है, यानी हमारे टोटल स्पेक्ट्रम जो बचे हैं यहाँ पे ओनली तीन ही शो करेंगे, यानी आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, which which one of the following molecules belongs to the point group C two V. देखिए C two V point groups के लिए जो होता है ना वो होता है आपका थायोफिन, एंड ये ग्रुप थ्री क्वेश्चन है, एंड ये आपने जो है ग्रेजुएशन में नहीं पढ़ा होगा इसलिए कुछ कुछ वैल्यूज को जहाँ पे यहाँ पे याद रखेंगे, एंड यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूंगा तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैं यहाँ पे इसे एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमें क्या दिया हुआ है, what would be the spin functions component in the spin orbital of the ground state S2। देखिए ये जो होगा आपका alpha one beta two minus alpha two beta one, ये होता है आपका इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, one instrument using a permanent magnetic moment, यहाँ पे zero point one seven five zero tesla दिया हुआ है of magnetic moment magnetic field, the proton resonance frequency in this instrument will be, ये क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, यहाँ पे आप देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे दिया हुआ है कि 1.4 टेस्ला is equal क्या होता है, 60 मेगाहर्ट्ज यहाँ पे ये होता है। ओके, अगर यहाँ पे अगर वन टेस्ला की बात करें तो क्या हो जाएगा, 60 बाय 1.4 मेगाहर्ट्ज हो जाएगा। बट यहाँ पे हमें दिया हुआ है zero point one seven five zero tesla जो है is equal to क्या होगा, हमें ये मेगाहर्ट्ज में हमें वो पूछा जा रहा है, तो क्या हो जाएगा 60 बाय 1.4 इंटू zero point one seven five zero, ये आपका हो गया मेगाहर्ट्ज। एंड यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज। तो यहाँ पे अगर आप आंसर देखेंगे तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है हमें यहाँ पे, The gradual decrease in the spacing between successive lines with increase in the rotational spectrum is observed in the microwave spectrum of AB molecule is, it is आपका हो जाएगा in the region of very high J, in the region of very high J, इसके कारण जो होगा यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, the high temperature limit of Boltzmann distribution law for two energy levels E I and E J of degeneracy G I and G G J respectively. ये जो हमें पूछा गया है ये मैंने अपने रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी में पढ़ाया है, आप सभी को मैंने वहाँ पे जो है बताया था कि E I by E J equal to G I by G J into E to the power delta E by K B T. K B हमारे यहाँ पे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। एंड हमें पूछा गया कि हाई टेम्परेचर यानी अट टेम्परेचर इन्फिनिटी यानी बहुत ज़्यादा हाई ले लिए तो टेम्परेचर जब इन्फिनिटी हो जाएगा तो जो delta E by K B into T उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो हो जाएगी, बिकॉज ये वन बाई जीरो हो जाएगा, सॉरी वन बाई ये हमारा इन्फिनिटी हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे वन बाई टी है तो one by infinity equal to zero होता है एंड जीरो से जिस भी टर्म को आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो वैल्यू आपकी आ जाएगी जीरो, यानी E I by E J equal to G I by G J into E to power zero हो जाएगा। एंड इस केस में आपका क्या हो जाएगा, E I by E J equal to G I by G J के इक्वल हो जाएगा, यानी आपकी जो यहाँ पे वैल्यू आने वाली वो आएगी आपकी option number two G I by G J आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस केस के लिए आपका ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, the molecular translational partition function for sorry of N two molecule changes with. हमें यहाँ पे नॉर्मली जो है मैंने आपको स्टैटिस्टिकल थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ाया है ट्रांसलेशनल एनर्जी का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, वहाँ पे मैंने बताया था कि जो क्यू ट्रांसलेशनल होता है उसकी वैल्यू होती है two pi M K B into T by H square whole to the power three by two into V होता है। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो क्यू ट्रांसलेशनल है, अगर हम इसे सारी चीज़ों का हम कांस्टेंट मान लें तो टेम्परेचर के साथ में यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो कनेक्टेड है वो है आपका क्यू ट्रांसलेशनल जो है, Q translational directly proportional T to the power three by two के इक्वल है। यहाँ पे अगर आप इसे जूम करके मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो इस वैल्यू में अगर आप देखेंगे तो इन सभी वैल्यूज को अगर मैं कांस्टेंट मान लूँ तो टी टू द पावर भी आपका यहाँ पे थ्री बाई टू आएगा, यानी क्यू ट्रांसलेशनल जो है आपका यहाँ पे भी आपका थ्री बाई टू के इक्वल आ रहा है। यानी हमारा जो है जो कनेक्टेड कैसा है T to the power three by two, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा correct answer option number B. तो ये देखिए नॉर्मल से क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, which molecular partition function Q of diatomic molecule is proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होगा, टेम्परेचर के जो है कौन सा यहाँ पे प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप क्यू रोटेशनल की वैल्यू देखेंगे तो क्या होता है, two K B into T mu R square by sigma H square, ये आपका क्यू रोटेशनल की वैल्यू होती है। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो क्यू रोटेशनल है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, यानी जो रोटेशनल जो है वो टेम्परेचर के साथ लीनियरली यहाँ पे कंबाइन में है, यानी क्यू ट्रांसलेशनल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यानी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कौन सा हमारा लीनियरली कनेक्टेड है, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो वो क्यू रोटेशनल हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ, according to Debye Huckel limiting law, तो यहाँ पे log plus minus log gamma plus minus की वैल्यू हमें यहाँ पूछी गई है for B S C L two. तो इसके लिए मैं बता दूं, इसका सॉल्यूशन मैं यहाँ पे आपको नहीं कर रहा हूँ, आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे, मैंने वहाँ पे सॉल्यूशन प्रोवाइड इसका कर दिया है, वहाँ पे मैं इसका सॉल्यूशन बता दूंगा। एंड इसका बिकॉज सॉल्यूशन थोड़ा सा लंबी है, मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली बता दूँ, इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी है इसका correct answer. Okay, next question देखिए क्या दिया हुआ, the E M F of the cell, यहाँ पे ये सेल दिया हुआ है, इसके लिए दिया हुआ है two sixty nine at twenty degree Celsius, two sixty six at thirty degree Celsius, यानी टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो पोटेंशियल जो है ई एम एफ जो है डिक्रीज हो रहा है। The standard entropy change of for the full stoichiometric cell Is 25 degree Celsius is क्या होगा, हमें ये पूछा जा रहा है। तो देखिए इस क्वेश्चन करने के लिए आप देखिए क्या करेंगे, आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ा है कि सबसे पहले तो हमारा जो फॉर्मूला होता है delta S equal to N F D E by D T at constant कुछ भी होता है, हम हम यहाँ पे भी कुछ भी कांस्टेंट लेके नहीं चल रहे हैं, नॉर्मली हम यहाँ पे बस न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि delta S equal to N F D E by D T होता है, ये हमारा हो गया standard change in entropy. And अगर यहाँ पे हम अगर D E by D T की वैल्यू जब कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, D E by D T equal to क्या हो जाएगा, डी ई यानी change in E M F. And अगर आप टू सिक्सटी नाइन में टू सिक्सटी सिक्स माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, two sixty nine minus two sixty six, तो हमारा ये आ जाएगा थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने थ्री लिख दिया। एंड डिवाइडेड बाय क्या है हमारा है टेम्परेचर चेंज। टेम्परेचर चेंज में आप केल्विन में चेंज करें चाहे नहीं करें, नॉर्मली आप माइनस करेंगे तो आपकी आ जाएगा तो यानी थर्टी में ट्वेंटी माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा टेन। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात जो है, ये जो आपको दिया हुआ है एम वी में दिया हुआ है, ओके, मेगा वोल्ट में दिया हुआ है, उसे आपको जो है वोल्ट में कन्वर्ट करना होगा। एंड वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए जो है आपको इसको ten to power minus three से जो है मल्टीप्लाई भी करना होगा थ्री को, ओके। तो आपकी वैल्यू क्या आएगी, three into ten to power minus three by ten के करीब आ जाएगी, ओके। एंड यहाँ पे जब इसे नेक्स्ट सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू क्या आएगी, three into ten to the power minus four. अब देखिए यहाँ पे डेल्टा एस जब कैलकुलेट करेंगे तो N F D by D T हो जाएगा, ओके। तो एन की वैल्यू टू है, बिकॉज यहाँ पे अगर आप इस रिएक्शन को देखेंगे टू एच प्लस से जो है आपका एच टू में जाएगा, ओके, टू एच प्लस से जो है आपका यहाँ पे एच टू में जाएगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन का जो है चेंजिंग होता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो टू इंटू एफ की वैल्यू आपको पता है Faraday constant nine six five double zero into D E by D T की value three into ten to minus four. And जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी sixteen joule per kelvin per mole, यानी ऑप्शन नंबर ए इसके लिए जो है करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, the effective resistance of one centimetre square electrode electrolyte interface of H G H two H minus at twenty five degree Celsius for an over potential less than ten mega volt. Okay, तो हमें यहाँ पे सिंपली हमें रेजिस्टेंस निकालना है। ओके, तो आप सभी ने बचपन से पढ़ा है कि V is equal to I R होता है and R is equal to V by I. Okay, and यहाँ पे वोल्ट कितना दिया हुआ है, हमें सिंपली यहाँ पे वोल्ट दिया हुआ है टेन, टेन मेगा वोल्ट दिया हुआ है। तो यहाँ पे मेगा को जो है आपको यहाँ पे वोल्ट में कन्वर्ट करना हो तो ten to ten to the power minus three से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी ten into ten to the power minus three and divided by क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे करंट डेंसिटी कितनी दी हुई है, zero point seven nine into ten to the power minus twelve दिया हुआ है एम्पियर। एंड जब इन दोनों को जब आप सॉल्व कर लेंगे तो आपकी वैल्यू आएगी one point seven into ten to the power ten जो है ओम के करीब आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी आ जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमें क्या दिया हुआ है, फॉर अ रिएक्शन यहाँ पे दिया हुआ है ए रिवर्सिबल रिएक्शन है और फॉरवर्ड के लिए राइट कांस्टेंट के वन है, बैकवर्ड के लिए के टू है। Where K one, K one and K two की वैल्यू हमें दी हुई है, जहाँ पे दी हुई है के वन का वैल्यू दिया हुआ है five into ten to minus four and K two की वैल्यू दी हुई है हमारी फिफ्टी, फिफ्टी पर सेकेंड है। द रिलैक्सेशन टाइम हमें पूछा गया है, तो रिलैक्सेशन टाइम के लिए अगर मैं यहाँ बता दूँ कि जो रिलैक्सेशन टाइम होता है ओके, वो होता है आपका one by K one plus K two. इस वैल्यू को आप यहाँ पे याद रखेंगे एंड ये फॉर्मूला भी याद रखेंगे।
आप यहाँ पे देखिए वन बाई के वन के वैल्यू क्या हो जाएगी, five into ten to the power four plus अगला क्या है हमारा फिफ्टी है। ओके, जब यहाँ पे आप क्या करें, दोनों से आप फिफ्टी कॉमन ले ले तो अंदर क्या बचेगा, one by ten to the power four plus one बचेगा। एंड जब इसे आप सॉल्व कर लेंगे तो आपकी वैल्यू आएगी twenty into ten to the power minus six second, यानी जो माइनस सिक्स सेकेंड जो आपका यहाँ पे आ रहा है वो आपका माइक्रो सेकेंड हो जाएगा, यानी ट्वेंटी यहाँ पे माइक्रो सेकेंड जो है आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा twenty micro second correct answer. Next question देखिए क्या दिया हुआ है हम यहाँ पे, the number of internal degree of freedom of a linear activated complex for the reactions यहाँ पे दिया हुआ है इस रिएक्शन में, एंड यहाँ पे जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है A B star and product form कर रहा है। तो देखिए एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स के लिए जो अगर मैं आप बता दूं यहाँ पे, उससे पहले देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, where A and B are monoatomic reactants. अब यहाँ पे अगर, अगर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताऊँ कि जो इंटरनल डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब क्या होता है कि movement of constituents atoms which leads to change in centre of mass, यानी एक एटम इस तरीके से मूव कर रहा है एंड जब आप इसे रोटेट कर रहे हैं, ओके, जब इस तरीके से आप रोटेट कर रहे हैं तो इसके जो सेंटर ऑफ मास जो है, सेंटर ऑफ मास जो है वो भी मूव करने चाहिए, यानी उसके जो पोजीशन से उसमें चेंजिंग आनी चाहिए। बट जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है यहाँ पे डायटोम, यहाँ पे मोनोएटॉमिक है ए एंड बी, एंड इस एक्टिवेटेड के लिए जो है आपका सिंगल वाइब्रेशन पॉसिबल है एंड उसमें जो आपका सेंटर ऑफ मास चेंज नहीं होगा, एंड इस केस के लिए जो है आपका इंटरनल जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा आपका जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो आएगा, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो उम्मीद है आपको सॉल्यूशंस अच्छे लगे होंगे, अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।